कमिंग टू PSIR, इसके ये बहुत ही कॉमन ऑप्शनल है। इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और paper two. Paper one basically political science पे होता है और पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशंस को कवर कर, कवर करता है। uh, हर पेपर के दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो जो पेपर वन का सेक्शन ए होता है वो Indian political thought and western political thought को कहीं ना कहीं कवर करता है, जबकि जो पेपर जो सेक्शन बी होता है पेपर वन का ही, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह को कवर करता है, जो कि कहीं ना कहीं आपके जी एस टू के साथ ओवरलैप करता है, बट उससे थोड़ा सा डिफरेंट होता है, आंसर राइटिंग डिफरेंट हो जाती है उसकी। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी वगैरह को कवर करता है। पेपर टू जो है उसका सेक्शन ए आपका थ्योरीज ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस को कवर करता है, आपका कंपैरेटिव पॉलिटिक्स को कवर करता है। ये ये भी एक स्टैटिक पार्ट है, जैसा कि पेपर वन पूरा का पूरा स्टैटिक पार्ट है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। पेपर टू का सेक्शन ए भी स्टैटिक पार्ट है, but coming to section B of paper two, ये डायनामिक पार्ट हो जाता है, कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। इसमें आपका Indian foreign policy and international issues को कवर किया जाता है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को कवर किया जाता है और उनके जो करंट अफेयर्स हैं कहीं ना कहीं वहाँ उस चीज़ को कवर किया जाता है। तो ये बहुत ही डायनामिक पार्ट है। ऑप्शनल में सबसे बेस्ट पार्ट ये रहता है स्पेशली PSIR में कि इसमें आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं करने होते हैं, आपको ऑप्शन ऑप्शंस मिलती है कि आप चूज कर सकते हैं। दोनों पेपर वन और पेपर टू में क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर फाइव कंपलसरी हो जाते हैं। ये दस दस मार्क्स के पांच क्वेश्चन होते हैं, तो टोटल पचास पचास मार्क्स के। और उसके अलावा आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी में से क्वेश्चंस चूज करने होते हैं, choosing at least one question from each section. तो इसमें इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप क्वेश्चंस की चॉइस ठीक से करें। जब आपको हाथ में क्वेश्चन पेपर मिले तो आप सबसे पहले पाँच दस मिनट लगाइए उसमें, पाँच मिनट तो लगाइए उसमें, आप सारे क्वेश्चंस पढ़िए और वो क्वेश्चंस चूज कर लीजिए जिनको आप बेस्ट आंसर कर पाएंगे। अगर आपने अपने बेस्ट क्वेश्चंस को नहीं चुना तो कहीं ना कहीं आपका स्कोर डाउन हो जाएगा और वो फिर वो नेगेटिव हो जाएगा, आपको आते हुए भी नहीं हो पाएगा। जो दूसरे क्वेश्चंस होते हैं क्वेश्चन टू थ्री फोर और क्वेश्चन सिक्स सेवन एट, इसमें तीन क्वेश्चंस होते हैं, हर एक हर एक हर एक क्वेश्चन के तीन सब क्वेश्चंस होते हैं। एक एक क्वेश्चन होगा ट्वेंटी मार्क्स का और बाकी दो क्वेश्चंस होंगे फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स के। तो ये टोटल ऐड करके twenty plus fifteen plus fifteen, तो वो भी फिफ्टी मार्क्स के हो जाते हैं। आपको पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, तो five into fifty is two fifty. ये आपका ब्रेकअप रहता है। इसमें कभी-कभी ऐसा होता है कि आप किसी एक सब क्वेश्चन को लेकर के अनश्योर होते हैं कि आपको दो तो श्योर है कि अच्छे से आंसर कर पाएंगे, बट तीसरे वाले के लिए अनश्योर है, तो अगेन आपको वही एक कॉल लेना होगा एग्जामिनेशन में, जो कि शायद सबसे डिफिकल्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का, कि वो चूज करना आप किसको छोड़ेंगे और किसको करेंगे। अगर आप वो चीज़ ठीक से कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली आपका स्कोर पाँच दस मार्क्स या फिर पंद्रह मार्क्स तो वहीं पे ऊपर उठ जाता है स्कोर करने में। कमिंग टू स्ट्रैटेजी, आप ऑप्शनल को, कुछ लोग होते हैं कि जो ऑप्शनल अपना डिसाइड ही या फिर उठाते ही सबसे पहली बार होते हैं प्रीलिम्स के बाद, आप वो गलती मत कीजिए। इनफैक्ट आप बाकी सारे जीएस को प्रिपेयर करने से पहले आप अपने ऑप्शनल को और एथिक्स को प्रिपेयर करके रख दीजिए। मेरे स्ट्रैटेजी हमेशा वही थी कि प्रीलिम्स उठाने से पहले या फिर मेन जीएस पढ़ने से पहले आप ऑप्शनल उठाइए और एथिक्स उठाइए और आप इन दोनों सब्जेक्ट्स को करके ख़त्म कर दीजिए। और उसके बाद जब आपका प्रीलिम्स हो जाए उसके बाद आप फिर से सबसे पहले, क्योंकि अब तब तक आपको काफ़ी टाइम हो गया होगा ऑप्शनल पढ़े हुए, तो फिर से आप सबसे पहले ऑप्शनल उठाइए और उसको ढंग से रिवाइज कीजिए।
ऑप्शनल में सबसे अच्छा पार्ट ये भी रहता है क्योंकि मेंस का कुछ इस तरीके से शेड्यूल रहता है कि आपको गैप मिल जाता है पाँच दिनों का जीएस के पेपरों में और ऑप्शनल के पेपर्स में। तो वो जो पाँच दिन का गैप होता है वो मेरे लिए तो एटलीस्ट बहुत ही बेनिफिशियल था। उन पाँच दिनों में मैंने लगभग अपना पूरा ऑप्शनल एक बार और रिवाइज कर लिया था, जो कि मैं कहता हूँ कि मिनिमम सिलेबस मैक्सिमम रिविजन, तो उसमें मेरे को था कि एक बार और रिविजन मिल जाएगा एंड वो बहुत बेनिफिशियल प्रूव हुआ मेरे लिए ऑप्शनल के लिए। PSIR के लिए काफ़ी सारी बुक्स अवेलेबल हैं मार्केट में, जो कि राजीव गौबा से लेकर के एंड्रू हेवुड हो जाता है, इंटरनेशनल रिलेशंस बाय पवनीत सिंह हो जाता है, या फिर डज दी एलिफेंट डांस हो जाती है रिलेशंस वगैरह समझने के लिए। आ, ये सारी बहुत अच्छी किताबें हैं। जो दो दो, दो चीज़ें मैं कहूँगा कि एक इंटरनेशनल रिलेशंस बाय पवनीत सिंह, अगर आपका आईआर में कोई भी बैकग्राउंड नहीं है और आपको इंडियन फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेसी बिल्कुल समझ नहीं आती है तो definitely you can study that book which is very good. आपको पूरा इंटर इंडिया की relations with each of its neighbours and each of the major powers in the world वो बहुत अच्छे से समझाती हैं। एंड uh, जो कि सबसे ट्रिकी पार्ट है इस क्वेश्चन का, इस पेपर का, पेपर टू सेक्शन भी उसके लिए अच्छे से प्रिपेयर करवाती है ये बुक। अदर देन दैट जो बाकी तीन सेक्शंस हैं uh, उसके लिए आप वो वो तीनों स्टैटिक हैं and yes books are available, but जो सबसे बेस्ट चीज़ रहेगा, देखिए जो सीक्रेट है uh, जो मैं आपको टिप दे सकता हूँ, जो सबसे बेस्ट चीज़ रहेगा, शुभ्रा रंजन मैम के नोट्स मिल जाते हैं, बड़े इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। अगर आप किसी भी बुक डिपो से पूछेंगे, स्पेशली दिल्ली में कटवरिया सराय से लेकर के मुखर्जी नगर या राजेंद्र नगर में आप कहीं पे भी पूछेंगे तो शुभ्रा रंजन ias के बहुत ईजिली नोट्स मिल जाते हैं। वो नोट्स बहुत कॉम्प्रिहेंसिव हैं एंड ट्रस्ट मी, आपको उन नोट्स के बाहर झांकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप उन्हीं नोट्स को पढ़िए, बार बार पढ़िए, अच्छे से रिवाइज कीजिए। PSIR में इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप स्कॉलर्स को मेंशन करें, कोट करें। अब आपका आंसर फ्लो बहुत ही नेचुरल होना चाहिए और ऐसा बहुत ही नेचुरल लगना चाहिए कि आपने किसी ना किसी स्कॉलर को कोट कर दिया। आपके लगभग हर आंसर में कोई ना कोई स्कॉलर तो आना ही चाहिए। आंसर लेंथ अच्छी होनी चाहिए।
For watching my video and don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon.